दानवीर सेट अमर्चंद जी बांठिया का जनम 1703 में को बिकानेर में हुआ दानवीर सेट अमर्चंद बांठिया भारतिय स्वाधिनता आंदोलन में राज्तान के पर्थम सवतनतरता सेनानी तथा पर्थम सहीद थे अमर्चंद बांठिया की इमानदारी और योगिता तथा न्याइप्रिता को देखकर महराज़र जयाजी राउसिंदिया ने उन्हें गंगाजली राजकोस का कोसा देक्स बना दिया अधिकारियों तथा अन्य लोगों से उन्हें अंग्रेजों दुआरा भारतवाशियों पर किये जा रहे है अत्याचारों के बारे में जानकारी मिलती रहती थी बारतवाशियों पर अत्यचार की खबरे सुनकर उनके मन में बारत को सवतंतर कराने की भावना परबल हो उड़ती थी उसमें जहां कहीं भी यूद होता तो अंग्रेज बारत्य सेनिकों को यूद की आग में जोंक देते थे बारत्य सेनिकों को जब गाई बेल की चरबी और पसु चरबी लगे कार्थ उसमुए से खोलने का आदेश दिया जाता तो वे मना कर देते थे इसी प्रकार गोवंस के परती विशेस आदर के कारण एक बार बंगाली सेनिकों ने बेलों की पीट पर बेटने के लिए मना कर दिया तो कहते हैं कि इस प्रकार की मनाई पर अंग्रेजों ने 700 बंगाली सेनिकों को गोली से बुन कर मोत के घाट उतार दिया यह सुनकर बांठ्याजी के आत्मा मात्री भूमी की तरप तडप उटी 1860 की करांती के दोरान राणी लक्सियों बाई और त्याता टोपे के सामने धन का संकट उत्पन होने पर उन्होंने अपनी नीजी संपती के साथी गौालियर राजकोस को भी करांती कारियों को सौप दिया नाना साहिब पेश्वा के भाई राओ साहिब के जरीए आर्थिक साहिता बिजवाते रहते थे वे हर प्रकार के देश भुक्तों की मदद करते थे बांठिया जी के इस नियोजित स्योग के फल सुरूप विरांगना महरानी लक्ष में बाई दुस्मनों के चके छुटाने में सपल रही बिटिस सासन ने देश भक्त अमर्चंद बांठिया के स्योग को राजदरोह मना अंग्रेजों ने बांठिया जी को त्रे त्रे की बरबर यातना दी कुरूर बिटिस सासकों ने खोब पैदा करने के लिए बांठिया जी के दस वर्षिये खुत्तर को तोब से उड़ा दिया अंग्रेजों ने लोगों में खौप बनाए रखने के लिए गौालियर में सराफा बजार में स्तीत उनके घर के सामने ही नीम के पेड़ की साका से लटका कर खुले में बांठयाजी को फांसी देने का फैसला किया अंग्रेज ब्रिगेडियर नेपियर के नेतिर्ट्वे में 22 जून 1858 को बांठयाजी को फांसी दी गई उनकी इस सहाधत से चार दिन पुरुए ही राणी लक्समी बाई वीरगती को प्राप्त हुई थी अंग्रेजों की बरबरता तब भी कम नहीं हुई उन्होंने अमर सहीद बांठयाजी के सव को तीन दीन तक नीम के पेड़ पर ही लटकाए रखने का आदेश दिया प्रीजनों ने अंतेश्टी के लिए पार्थी उसरीर मांगा लेकिन अंग्रेजों ने उनकी मांग ठुकरा दी अंग्रेजों के सिपाई नीम के पेड़ पर लटकते उस पार्थी उसरीर का पहरा लगा रही थे उन तीन दिनों तक अंतेष्टी होने तक उस खोपनाक एंधुखत माहूल में बांठिया जी के प्रीजनों, रिष्टेदारों और देश भक्तों ने अनजल गरहन नहीं किया बांठिया जी 1850 की करांती में राजस्थान से सहीद होने वाले पर्थम व्यक्ति थे इसलिए इन्हें रास्तान का मंगल पांडे भी कहा जाता है उस एतियासिक सादत का साक्सी वहनीम का पेड जिसके नीचे वर्तमान में अमर सहीद अमर चंद बांठिया की परतिमा लगी हुई है चैनल को सेर सस्क्राइब और लाइक का बटरन दबाना नहीं भुलें